खबर गाजीपुर से है जहां गालीबास थाना द्यक्ष का एक वीडियो बहुत तेजी से वाइरल हो रहा है। हमेशा सुर्खियों में रहने वाले कसीमाबाद कोत्वाल कमलेश पाल अपने सरकल के सीओ बलराम के सामने ही काली दे रहे हैं। गालीबास इंस्पेक्टर के वी पिशेक भारतिये ने बताया कि कसीमाबाद कोत्वाली के गाली गलोच के वीडियो की जाज शनिवार को मिली है। गाली देना अशोबनिये हैं। मामले की जाजकर कोत्वाल पर कारवाई की जाएगी। अब अब तैयार कर रहे हैं। अब हम तैयार कर रहे हैं। अब यह वहां से कापी आए। इसे में लख्टी करो। ठीक है। तुछ थिगरी नहीं, वो सारी धाराएं लगेंगी और वीडियल जाएगा। तमन में आई बात की नहीं। एका कान कोल के सुन लिया, और अव अस तो असली पास जो है डाक्टर की जिगरी नहीं, वो सारी धाराएं लगेंगी और जील जाएगा, कमन में आई बात की नहीं समझने हैं, एका कान फोल के सुन लेहां, और असली बात तो हो तो उका जील बेच के बताओंगी, तहरी जो इसी वक्तिना मतसर पार दिला करो, गाजीबुर के बिर्नो थाने के पास एक अवैद अस्पताल में एक प्रसूता की मौत हो गई थी, जिसके बाद हंगामा किया गया था, जिसकी सूचना कोतवाल को दी गई, लेकिन कोतवाल मुख्यमंत्री के कारिकरम के कारण वहां नहीं पहुच पाए, वहीं सूत्रो का क कहना है कि मुख्यमंत्री के कारिकरम के बाद पीजी कॉलेज चौराहा पर कसीमाबाद कोतवाल हॉस्पिटल संचालक को गाली देने लगे, तब ही किसी ने वीडियो बनाकर सोचल मीडिया पर वाइरल कर दिया, पंजाब के स्री टीवी के लिए गाजीपूर से आरिफ वार कि तहीर दो इसी वक्तिनमत्र कार दिला करो, जंद भेज़ बेज़ बात की नहीं, वो सारी धाराएं लगेंगी और वार पंजिल जाएगा, तमन मैं आई बात की नहीं समझ में, एका खोल के सुन लेहा, और असली बाप को हो तो उपर पंजिल बेज के बताँ, तहीर दो इ हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद